जिस तरह हमने पहले बहुत सारे अपने मॉड्यूल्स में ये देखा है कि एंटरप्रेन्योर या producer various combination of inputs के दरमियान स्विचिंग करता है। वो स्विचिंग क्यों करता है वो एक अलहदा है। अगर हम कहें जिस फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की प्राइस मार्केट में कम हो जाएगी, मार्केट में अबंडेंट हो जाएगा या उसको इजीली अवेलेबल होगा, तो ये पॉसिबल है कि वो उसकी ज़्यादा मिकदार ले ले, चूँकि उसको same level of output produce करना है। और ये भी हो सकता है कि उससे उसकी कॉस्ट कम हो रही हो। लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो उस सारे कम्बिनेशंस में हम ये कहते थे कि वो एक फैक्टर को चेंज कर रहा है अगर उसने प्रोडक्शन को बढ़ाना है। मींस कैपिटल को कांस्टेंट रखते हुए वो लेबर को एनहांस करता है या लेबर को कांस्टेंट रखते हुए कैपिटल को एनहांस करता है। अब यहाँ पे इंक्रीज हम जब भी देख रहे थे, हम उसको मैथमेटिकली भी जब देखते थे तो हम चेंज इन वन इनपुट को देख रहे थे, लेकिन कांस्टेंट रेट ऑफ रिटर्न कहें या इंक्रीजिंग कहें, लेकिन जब भी हम Returns to Scale की बात करेंगे तो यहाँ पे इसका मतलब होगा कि now we have to change the total amount of the inputs, means capital और लेबर। अगर हमने अमाउंट को बढ़ाना है तो प्रोडक्शन फंक्शन में मौजूद जितने फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन हैं, वो दो हों, वो तीन हों, वो चार हों, सभी को इंक्रीज किया जाएगा। और अगर उसको डिक्रीज करना है तो उस प्रोडक्शन फंक्शन को एज ए होल जितनी अमाउंट से डिक्रीज करना है सारे को डिक्रीज किया जाएगा। सो द मेन डिफरेंस, अब जब Returns to Scale की बात होगी तो ये इंक्रीज इन इनपुट की नहीं होगी, ये इंक्रीज इन इनपुट्स की मजमूई तौर पर बात होगी। और इनपुट इंक्रीज को हमने जब भी इंक्रीज करना है, चूँकि वो प्रोडक्शन फंक्शन एक मैथमेटिकल टर्म है, ये एक टेक्निकल एस्पेक्ट है, तो उसको हम एक चूँकि एक ही मिकदार से, एक ही रेशो से, एक ही स्केलर वैल्यू से एनहांस करेंगे, तो हम ये कह सकते हैं कि वो डिक्रीज या इंक्रीज जब भी होगी वो एक कांस्टेंट फैक्टर के ज़रिए होगी। तो उस कांस्टेंट फैक्टर को कभी हम टी से शो कर सकते हैं, कभी के से शो करते हैं, कभी हम सी से शो करते हैं, लेकिन that should be a constant. अब अगर हम इंक्रीज या डिक्रीज कर रहे हैं और there is a production function, तो that is very much clear के प्रोडक्शन फंक्शन की एक साइड पे हमारे पास इनपुट्स हैं और उन इनपुट्स को हम अगर शो करें कि अब हम कहें कि there is Q that is the function of A, capital and labour, और हम इन इनपुट्स को चेंज कर रहे हैं, तो वो जो चेंज है उस चेंज की वजह से इस क्यू में कितनी चेंज आएगी। तो अगर तो इस चेंज को अगर हम कहें कि जो फर्स्ट चेंज है इन this A into K and L और this change in Q. अब इन दोनों चेंजेस की हम ऑस्पेक्ट को सामने रखते हैं तो हमारे पास तीन किस्म के Returns to Scale सामने आते हैं। अब वो क्या है कि अगर हम इस इक्वेशन में जो कि राइट साइड पे अगर हमारे पास इनपुट्स हैं, हम किसी एक कांस्टेंट फैक्टर से इंक्रीज कर रहे हैं और वो कांस्टेंट फैक्टर कहता है कि हम तमाम इनपुट्स को सपोज डबल कर रहे हैं, तो हम कहते हैं कि that is multiply by two A into K into L, और उसके जवाब में जो हमारा आउटपुट है वो भी सेम अमाउंट ऑफ टू ही शो कर रहा है, मीन ट्वाइस हो गया। तो then we will say that this change in inputs and change in output is equal. तो चूंकि change in output due to change in input due to change in, अब मैं यहाँ पे तमाम फैक्टर्स की बजाय हम कह सकते हैं कि of all factor is constant या सेम। अब वो कांस्टेंट इसलिए कि दो है या तीन है या इक्वल है, और अगर ये इक्वल आ जाती है तो हम कहेंगे कि there is constant return to scale. अब यहाँ पे फैक्टर ये है कि चाहे तीन का फैक्टर आए, चाहे चार का आए, चाहे पाँच का आए, लेकिन दोनों तरफ सेम फैक्टर अगर आए तो इसीलिए हम अगर जब शो करते हैं कि अगर हमारे पास प्रोडक्शन फंक्शन में जो हमारे जितने इनपुट्स हैं अगर हम उनको किसी फैक्टर से सपोज टी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और उसके जवाब में जो रिजल्टेंट है उसके साथ भी टोटल टी फैक्टर आ जाएगा, तो then we will say that change in the output due to change in the input is equal to each other, तो then it will be called constant returns to scale. और अगर यहाँ पे देखें तो ये सिर्फ और सिर्फ उस टाइम से मल्टीप्लाई हो रहा होगा। Now coming to another condition जिसमें हम, हम देखते हैं कि वही वाली चेंज जिसमें हम कहें कि there is a change in output due to change in certain factors of the input जो कि मल्टीप्लाई हुए थे, मीन वो टी था या कम था, अगर हम उसको देखें कि यहाँ पे जितने फैक्टर्स को हमने मल्टीप्लाई किया था अब वो कितनी है। अब अगर if this change is less than one तो हम कहेंगे कि ये डिक्रीजिंग Returns to Scale है। और इसीलिए जब हम उसको टी से शो करते हैं कि if this factors mean first factor of production और second, they are multiply by a constant but their resultant is less than that amount, so हम इस पे कहेंगे कि ये डिक्रीजिंग रेट ऑफ रिटर्न है। सॉरी, यहाँ पे जो हमारे पास है तो ये हमें नोटेशन टी लेस देन वन को शो करेगा। तो अगर हम इस पे कहें तो this will be called decreasing returns to scale.
अब इसी तरीके से जब हम नेक्स्ट में जाते हैं तो अगर वो जो change in output due to change in amounts और quantities of all factors of production से अगर हम देखें तो हम इसको जनरली कहें कि अगर हम इनपुट्स को स्केल अप कर रहे हैं, ठीक, और उस स्केल अप के नतीजे में जो हमारे आउटपुट में चेंज है वो उस स्केल से कहीं ज़्यादा आ रही है, तो then we will say that there is increasing returns to scale. अब इसको अगर हम ग्राफिकली देखें तो ये हमारे पास उसकी डायग्राम की शक्ल में जो नज़र आता है, अगर एक लाइन जो कि हमारे पास स्ट्रेट लाइन की फॉर्म में शो हो रही हो और हम देखें तो उसमें इनपुट की चेंज में अगर हम देखें तो हम ये ओवरऑल शो करें कि डिफरेंस बिटवीन द पॉइंट्स जो है वो जब इनपुट्स के इंक्रीज करने के मुकाबले में जो नेक्स्ट आइसोक्वांट है वो थोड़ा सा कम डिफरेंस शो कर रहा हो तो हम कहेंगे कि same level of output is now produced with less amounts of the inputs, तो वो इंक्रीजिंग रेट ऑफ रिटर्न होगा। लेकिन अगर same level of the show हो रहा होगा तो कांस्टेंट रिटर्न होगा, और अगर difference between the two isoquants बढ़ रहा हो तो इसका मतलब होगा कि सेम लेवल ऑफ आउटपुट को पहले से ज़्यादा अमाउंट ऑफ इनपुट्स दरकार हैं, तो ये decreasing returns to scale show हो रहा होगा।